टीम इंडिया को तीसरे टेस्ट में ऐतिहासिक जीत मिली। यशस्वी की बल्लेबाजी देख इंग्लैंड की पूरी टीम हिली। टीम इंडिया ने समेट दिया इंग्लैंड की टीम का बोरिया बिस्तर, 434 रनों की दर्ज की बड़ी जीत। पॉइंट्स टेबल में नीचे चली गई ऑस्ट्रेलिया, दंदनाते हुए इस नंबर पर पहुँच गई है टीम इंडिया। चौथे दिन ही इंडिया ने अंग्रेजों का बोरिया बिस्तर समेटकर 434 रनों की बड़ी जीत अपने नाम की है। ये इंडिया की अब तक की सबसे बड़ी जीत है। इससे पहले इंडिया ने इंग्लैंड को 327 रनों की शिकस्त दी थी। हालाँकि इस मैच में यशस्वी जायसवाल ने एक बार फिर से डबल धमाल किया है। पिछले टेस्ट के बाद यशस्वी ने एक बार फिर से डबल सेंचुरी लगाते हुए टीम को बड़ी जीत दिलाई है। यशस्वी के साथ शुभमन गिल और डेब्यूटेंट प्लेयर सरफराज ने भी शानदार खेल दिखाया। बाद में रविंद्र जडेजा की कातिलाना गेंदबाजी ने अंग्रेजों की सिट्टी पिटी गुम कर दी है। टीम इंडिया के इस धमाकेदार खेल से इंग्लैंड के बेसबॉल खेल पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। मैच की बात करें तो 15 फरवरी को शुरू हुए मैच में टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने के लिए आई रोहित शर्मा एंड कंपनी ने पहली पारी में ऑल आउट होकर 445 रन बनाए। इसके जवाब में इंग्लैंड 319 रन ही बना सकी। भारत ने दूसरी पारी में 430 रन पर घोषित कर दी, जिसके चलते इंग्लैंड को पाँच रन का लक्ष्य मिला। जवाब में मेहमान टीम की पारी 122 रन पर ही सिमट गई और भारत ने 434 रनों से टेस्ट क्रिकेट के इतिहास की सबसे बड़ी जीत हासिल की। टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने के लिए आई टीम इंडिया की शुरुआत बिल्कुल अच्छी नहीं रही। 33 रन के स्कोर पर ही टीम इंडिया ने अपना तीन विकेट गंवा दिया। इस दौरान यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल और रजत पाटीदार क्रमशः 10 रन, शून्य और पाँच रन बनाकर आउट हुए। इन तीनों के आउट हो जाने के बाद रोहित शर्मा और रविंद्र जडेजा ने मोर्चा संभाला और शतक जड़ डाला। दोनों खिलाड़ियों के बीच चौथे विकेट के लिए 204 रन की साझेदारी हुई। रोहित शर्मा ने एक सौ छियानवे गेंदों में 131 रन बनाकर मार्क वुड की गेंद पर बेन स्टोक्स के हाथों आउट हुए। इसके बाद सरफराज खान को रविंद्र जडेजा की गलत कॉल की वजह से रन आउट होकर पवेलियन लौटना पड़ा। उन्होंने छाछठ गेंदों में बासठ रनों की पारी खेली। आखिरी में ध्रुव जुरेल, अश्विन और जसप्रीत बुमराह ने जुझारू पारी खेलकर भारत के स्कोर को 445 रन पहुँचा दिया। जुरेल ने 46 रन, रविचंद्र अश्विन ने सैंतीस रन और जसप्रीत बुमराह ने 26 रन बनाए। कुलदीप यादव के बल्ले से चार रन निकले, जबकि मोहम्मद सिराज तीन रन पर नाबाद रहे। इंग्लैंड की ओर से मार्क वुड ने चार विकेट झटकाए। रेहान अहमद के हाथों दो सफलता लगी। जेम्स एंडरसन, टॉम हार्टली और जो रूट ने एक एक विकेट चटकाई। इंग्लैंड ने अपनी पहली पारी में 319 रन बनाए। बेन डिकेट और बेन स्टोक्स के अलावा किसी भी खिलाड़ी का बल्ला नहीं चला और तीसरे दिन ही ऑल आउट हो गई। इस दौरान बेन डिकेट ने भारतीय गेंदबाजों की अच्छे से कुटाई की। उन्होंने एक सौ इक्यावन गेंदों पर 23 चौकों और दो छक्कों की मदद से एक सौ तिरपन रन जड़े। बेन स्टोक्स के बल्ले से इकतालीस रन निकले। जैक क्रोली ने 15 रन, ओली पॉप ने उनतालीस रन, जो रूट ने 18 रन और बेन फोक्स ने 13 रन का योगदान दिया।
अन्य कोई भी खिलाड़ी 10 रन का आंकड़ा भी नहीं पार कर सका। तीसरे दिन के खेल में रविचंद्र अश्विन के चूकने के बाद मोहम्मद सिराज ने दारोमदार संभाला और सबसे ज़्यादा चार विकेट लिए। कुलदीप यादव और रविंद्र जडेजा ने दो दो विकेट ली। जसप्रीत बुमराह और रविचंद्र अश्विन ने एक एक विकेट चटकाई। भारत की टीम के बल्लेबाजों का प्रदर्शन दूसरी पारी में भी कमाल का रहा। यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल और सरफराज खान ने अपनी बल्लेबाजी से तबाही मचा दी। यशस्वी जायसवाल ने मैदान पर छक्के चौकों की बरसात कर दी और अपने टेस्ट करियर का दूसरा दोहरा शतक भी जड़ डाला। उन्होंने चौदह चौकों और बारह छक्कों की बदौलत 236 गेंदों में 214 रन बनाए, जबकि सरफराज खान अड़सठ रन पर नाबाद रहे। यशस्वी जायसवाल की सरफराज खान के साथ एक सौ बहत्तर रनों की नाबाद साझेदारी हुई। इन दोनों के इस पारी के चलते भारत का स्कोर 430 पर पहुँच गया और टीम ने पाँच सौ छप्पन रन की लीड हासिल कर ली। इसके साथ ही भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने अपनी दूसरी पारी घोषित कर दी। इंग्लैंड के लिए जो रूट, टॉम हार्टली और रोहान अहमद ने एक एक विकेट झटकाई। पाँच सौ सत्तावन रन के टारगेट को हासिल करते हुए इंग्लैंड 122 रन पर ही ऑल आउट हो गई और भारत ने 434 रनों से जीत दर्ज की। कोई भी बल्लेबाज 20 रन का आंकड़ा भी नहीं पार कर सका। जैक क्रोली ने 11 रन, बेन स्टोक्स ने 15 रन, बेन फोक्स ने 16 रन और टॉम हार्टली ने 16 रन बनाए। अन्य कोई भी बल्लेबाज दहाई अंक का आंकड़ा तक नहीं छू पाया। टीम इंडिया के लिए रविंद्र जडेजा ने सबसे ज़्यादा पाँच विकेट हासिल किए। उसके बाद कुलदीप यादव ने दो, जसप्रीत बुमराह और आर अश्विन ने एक एक विकेट हासिल किए। इस तरह से टीम इंडिया ने जीत का परचम लहरा दिया।